फिर एक बार आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल और इंपॉर्टेंट वीडियो जिसका नाम है Google Sheets and WhatsApp automation. आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप Google Sheets की हेल्प से ऑटोमेटिकली WhatsApp पे मैसेज शेयर कर सकते हैं। एक यूज केस बता देता हूं। मान लीजिए कि आप कोई स्कूल रन करते हैं और आपके स्कूल में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स जब भी अपनी फीस जमा करते हैं आपके पास जाके, तो आप उनका डेटा कलेक्ट करते हैं। देन और आप जाके मैनुअली उन लोगों को एक मैसेज सेंड करते हैं कि थैंक्स, आपने जो है फीस जमा कर दी है, थैंक यू वेरी मच वगैरह वगैरह, इस तरह का मैसेज। तो ये आप मैनुअली करते हो। मान लीजिए हज़ारों स्टूडेंट्स हैं तो उन लोगों को सबको करने में आपके कम से कम कुछ नहीं तो 10-12 दिन तो लग ही जाते होंगे। तो ये वाला जो टाइम है ये मैंने ख़त्म कर दिया है। ऑटोमेटिकली होगा, क्या होगा, जब भी आप जाओगे Google Sheets में डिटेल्स ऐड करोगे, जैसे कि स्टूडेंट का नाम, उसका नंबर, और अगर उसने फीस दे दी है और आपने जाके बस Google Sheets में लिख दिया उसके आगे पेड, तो जैसे ही आप पेड लिखोगे ऑटोमेटिकली उस स्टूडेंट को उसके WhatsApp पे एक मैसेज आपकी तरफ से चला जाएगा कि थैंक्स, आपने फीस जमा करी वगैरह वगैरह, जिस भी तरह का आप मैसेज चाहते हैं। और वहीं अगर आप ड्यू लिख देंगे तो कोई मैसेज नहीं जाएगा। इस तरह का ये मैंने ऑटोमेशन सेट किया। ये सिर्फ स्कूल के लिए नहीं है, ये मैंने सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल दिया है। आप और भी कई प्रोसेस से इसको रिलेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बेस्ट पार्ट ये है कि आपको इस ऑटोमेशन को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना ज़रूरी नहीं है। मैं पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ, कहाँ क्या करना है क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे एक Google Sheets ओपन है जिसका नाम है फ़ीस स्टेटस। तो इस Google Sheets के अंदर मैं अपने स्टूडेंट्स का फ़ीस का जो स्टेटस है वो मेंटेन करता हूँ कि किसने फ़ीस जो है पेड कर दी है, किसी ने नहीं की है। ओके, सो मैंने एक ऐसा ऑटोमेशन सेट किया है कि जब भी मैं यहाँ पे किसी भी स्टूडेंट का नाम, उसका फ़ोन नंबर, WhatsApp नंबर और फ़ीस की डिटेल्स, और अगर यहाँ पे मैं स्टेटस मेंशन कर देता हूँ पेड, तो ऑटोमेटिकली उस स्टूडेंट को उसके इस WhatsApp नंबर पे मेरी तरफ से एक मैसेज जो है सेंड हो जाता है, ऑटोमेटिकली होता है। मैं अभी आपको करके बताता हूँ। जैसे कि हैदर खान ने जो है पूरी फीस आज मुझे पेड कर दी है, तो मैंने यहाँ पे उनकी डिटेल्स ऐड कर दी हैं। और यहाँ पे अभी जैसे ही मैं आके लिखूंगा पेड, तो ऑटोमेटिकली एक WhatsApp Message जो है WhatsApp वेब पे आ जाएगा। मैंने इस नंबर का WhatsApp वेब ओपन करके रखा है। जैसे ही मैं यहाँ से कर्सर हटाऊंगा तो तुरंत एक मैसेज सेंड हो जाएगा। तो मैंने एक कर्सर हटाया और मैं WhatsApp पे आ गया अपने, और आप अभी देख पाएंगे तुरंत एक मैसेज जो है आ गया। एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि जो WhatsApp की तरफ से एरर आया वो चला जाए। ओके, सो रिफ्रेश करने के बाद जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैसेज दिख रहा है आपको, ओपन करके दिखा देता हूँ। Hi Haider Khan, congratulations, you have cleared all dues of school. Please collect your admit card from the office during working hours. All the best for your exam from Magnet Brains team. Okay, एकदम परफेक्टली मैसेज आ गया है मेरे पास और ऑटोमेटिकली आया है। आपने देखा होगा, आप सोच रहे होंगे कि कैसे मैंने ये किया। मैंने जस्ट यहाँ आके जो है स्टूडेंट की डिटेल्स ऐड करी और उस स्टूडेंट को उसके WhatsApp पे एक इस तरह का मैसेज जो है मिल गया। तो ये मैंने एक ऑटोमेशन की हेल्प से किया और इस वीडियो में मैंने सिखाया है कि कैसे आप भी इस ऑटोमेशन को सेट कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बने रहिए वीडियो में।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। देन ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे ऑप्शन है क्रिएट वर्कफ्लो का, क्लिक करूंगा और अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ Google Sheets to WhatsApp. Okay, मैंने नाम दिया है Google Sheets टू WhatsApp, आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे Google Sheets के अंदर, ये जो Google Sheets है मेरा, इसके अंदर जाके मैं जब भी अपने किसी स्टूडेंट का नाम, उसका फ़ोन नंबर और जो उसका फ़ीस का स्टेटस है वो ऐड करूं, है ना, और अगर उसने पूरी की पूरी फ़ीस जो है मेरी जमा कर दी है और मैं यहाँ पे आके लिख दूँ पेड, तो ऑटोमेटिकली उस स्टूडेंट को उसके WhatsApp नंबर पे मेरी तरफ से एक मैसेज जो है सेंड हो जाए। इस तरह का मैं ऑटोमेशन चाहता हूँ। सो, ऐसा करने के लिए मैं फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले तो चूज़ कर लूँगा Google Sheets को, है ना। देन चूज़ करूँगा ट्रिगर इवेंट के अंदर न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो को। Pabbly Connect ने दिया है मुझे वेबहुक यूआरएल, जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Pabbly Connect को Google Sheets से। तो ये है वो Google Sheets जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ। इस Google Sheets को इंटीग्रेट करने के लिए मुझे क्लिक करना होगा एक्सटेंशंस पे, देन एड ऑन्स पे, देन गेट एड ऑन्स पे। ओपन होगा Google Workspace Marketplace. सबसे पहले मुझे यहाँ पे सर्च करना होगा Pabbly Connect Webhooks को। सर्च करके इंस्टॉल कर लेना होगा अपने पीसी में। जैसा कि आप देख रहे हैं ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, आपके पीसी में नहीं होंगे सो आप कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद जब आप एक बार आ जाओगे वापस से Google Sheets पे, तो अपनी Google Sheets को रिफ़्रेश करना मत भूलना। रिफ़्रेश करने के बाद जब आप दोबारा क्लिक करोगे एक्सटेंशंस पे, तो आप देख पाओगे एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect Webhooks का। ये रहा, आपको क्लिक करना है इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे जब आप क्लिक करोगे तो ये एक एरर बताएगा। ये एरर तब बताएगा जब आपके पीसी के अंदर मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन होंगे। तो ये हमसे सीधे सीधे बोल रहा है कि सर आपके जो भी मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन है उन्हें प्लीज़ लॉग आउट कर दीजिए क्योंकि कनेक्शन में प्रॉब्लम आती है। तो मैं आपको इसका एक सॉल्यूशन देता हूँ, या तो आप अपनी Google Sheets को इनकॉग्निटो विंडो में ओपन कर लीजिए, या फिर जो आपके मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन है उन्हें लॉग आउट कर दीजिए और सिर्फ एक ही जीमेल अकाउंट को लॉगिन रखिए।
ओके, सो मैंने अपने मल्टीपल जीमेल अकाउंट जो लॉगिन थे उन सभी को लॉग आउट कर दिया है और सिर्फ एक ही जीमेल अकाउंट लॉगिन रखा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं जो एरर आ रहा था वो चला गया है। ओके, सो आप आ जाते हैं यहाँ पे, ये हमसे मांग रहा है वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। सो वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम कहाँ से मिलेगा? वेबहुक यूआरएल तो Pabbly Connect ने दी ही दी है, जिसको हम कॉपी कर लेते हैं और आके यहाँ पे सिंपली कर देंगे पेस्ट। देन ट्रिगर कॉलम बता देता हूँ क्या होता है। स्प्रेडशीट के अंदर जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम होता है उसको हम कहते हैं ट्रिगर कॉलम। ओके, सो मेरी स्प्रेडशीट में जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम है वो है ये वाला। ओके जी, है ना। सो मेरा जी है, आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने लास्ट डेटा एंटर किया, उसके बाद कोई डेटा एंटर नहीं किया है। दैट्स वाई मेरा जो ट्रिगर कॉलम हुआ वो हुआ जी। मेरा जी है, आपका कुछ भी हो सकता है जैसा कि मैंने कहा। ओके, है ना। तो मैं लिख दूंगा अपने ट्रिगर कॉलम में जाके जी। ओके, सिंपली मैंने जैसा कि आप देख रहे हैं लिख दिया जी। क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे तो इस Google Sheets का डेटा सेंड हो जाएगा Pabbly Connect के पास यहाँ पे। ओके, चलिए क्लिक किया मैंने सेंड टेस्ट पे, टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली बता रहा है। चल के चेक करते हैं। यस, यहाँ पे सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं name Robin Singh, email, phone number, fee और फ़ी पेड कर दी है, ड्यू ज़ीरो है और फ़ी स्टेटस जो है पेड है। ओके, सारी डिटेल्स Pabbly Connect ने कैप्चर कर ली है, है ना। मींस वेबहुक यूआरएल एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो वापस आना है Google Sheets पे और क्लिक कर देना है सबमिट पे। जैसा कि अभी आपने देखा होगा जब मैंने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया तब डेटा सेंड हुआ। तो मैं चाहता हूँ मेरे इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत ही ना रहे, ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस हो। जैसे ही मैं रो ऐड करूँ ऑटोमेटिकली डेटा सेंड हो जाए Pabbly Connect को। ऐसा करवाने के लिए एक्सटेंशंस पे जाऊंगा दोबारा, Pabbly Connect webhooks पे, देन यहाँ एक ऑप्शन है सेंड ऑन इवेंट का, इस पे क्लिक कर दूंगा। तो अब मुझे सेंड टेस्ट पे डेटा क्लिक करके सेंड टेस्ट पे डेटा सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली डेटा सेंड हो जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ पे न्यू रो ऐड करूँगा यहाँ तक data automatically Google sheet send कर देगा Pabbly Connect को। ओके, आ जाता हूँ Pabbly Connect पे। अभी कनेक्शन परफेक्टली मैं बना चुका हूँ मेरे Pabbly Connect और Google Sheets के बीच में। अब मैं Pabbly Connect को ऑर्डर देता हूँ कि जब भी आपके पास डेटा आए Google Sheets के द्वारा तो उसके अंदर जो भी फ़ोन नंबर हो आप उस फ़ोन नंबर पे एक मैसेज कर दें, अगर फ़ी स्टेटस जो है पेड हो तो। अगर पेड नहीं है तो मैसेज ना करें। अगर पेड लिखा हुआ है, है ना, यहाँ पे अगर मैं पेड लिख दूँ तो ही आप उस पर्सन को मैसेज करें जिसका नंबर यहाँ है, और अगर यहाँ पे ड्यू लिखा हो तो मैसेज ना करें। ओके, सो ऐसा करवाने के लिए सबसे पहले तो हमें एक फ़िल्टर का यूज़ करना होगा। Pabbly Connect का ग्रेट फीचर है जिसका नाम है फ़िल्टर। फ़िल्टर में हम एक ऐसा फ़िल्टर लगा देंगे जिसके अंदर जिनकी फ़ीस पेड हो गई है, जिन्होंने पैसे दे दिए हैं हमें, सिर्फ उन्हीं को मैसेज जाएगा और जिन्होंने नहीं दिए उनको नहीं जाएगा। ओके, सो कैसे करेंगे, सिलेक्ट लेबल पे क्लिक करेंगे, Google Sheets का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे Google Sheets पे और यहाँ पे जो फी स्टेटस है ना पेड लिखा है इसको चूज़ कर लेंगे। देन इक्वल्स टू यहाँ पे लिख देंगे पेड। ओके, इसका मतलब ये हुआ जब ये वैल्यू इक्वल्स टू ये होगी तभी ये वर्कफ्लो आगे रन करेगा, अदरवाइज ये यहीं रुक जाएगा।
सिंपल भाषा में कि जिन लोगों की फ़ीस पेड हो गई होगी उन्हें ही जो है मैसेज जाएगा और और जिनकी पेड नहीं होगी उन्हें नहीं जाएगा। ओके, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कंडीशन लगा दी है। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि मैसेज सेंड हो जाए WhatsApp पे, ठीक है। सो यहाँ पे तो कंडीशन ट्रू है क्योंकि इन्होंने फ़ीस पेड करी है, मैंने पेड लिखा है यहाँ पे, एक भी ड्यू नहीं है इनका, तो इनको मैसेज जाना है। तो यहाँ पे कंडीशन ट्रू है और ये वर्कफ्लो आगे रन करेगा। सो आगे की प्रोसेस बता देता हूँ Pabbly Connect को कि उसे क्या करना है। उसे WhatsApp पे मैसेज सेंड करना है। तो हम अपनी सेकंड और लास्ट एप्लीकेशन चूज़ कर लेंगे WhatsApp cloud API, okay, है ना। WhatsApp Cloud API के थ्रू ही हम जो है मैसेज सेंड करेंगे WhatsApp पे, ओके। देन एक्शन इवेंट में हम चूज़ कर लेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्योंकि एक टेम्पलेट मैसेज ही मैं सेंड करने वाला हूँ। देन क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए permanent access token, phone number ID, WhatsApp business account ID. तो ये तीनों हमें मिल जाएंगे हमारे WhatsApp Cloud API के सेटअप पे। तो ये रहा मेरे WhatsApp Cloud API का सेटअप जो मैंने किया था, है ना। यहाँ पे अगर आपने अभी तक क्लाउड API का सेटअप नहीं किया है तो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक लगाया है, जिस वीडियो में मैंने सारी डिटेल्स बताई हैं कि आपको कैसे पूरा सेटअप करना है WhatsApp Cloud API का। जाके उसको चेक कर लीजिएगा और अपना क्लाउड API का सेटअप कर लीजिएगा। दूसरी चीज़, यहाँ पे हमें एक टोकन मिलता है जो कि होता है टेम्पररी, ओके, और ये हमारे किसी काम का नहीं होता क्योंकि ये एक दिन के अंदर एक्सपायर हो जाता है। तो मैंने एक और वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। उसके अंदर मैंने बताया है कि कैसे आप एक परमानेंट एक्सेस टोकन क्रिएट कर सकते हैं जिसकी हेल्प से आप कभी भी किस भी किसी भी टाइम पर जो है अपना कनेक्शन करवा सकते हैं। और इस टेम्परेरी एक्सेस टोकन के साथ आप सिर्फ एक दिन ही कनेक्शन कर सकते हैं, ओके। दैट्स वाई हमारे किसी काम का नहीं है। तो दोनों वीडियोस चेक कर लेना, आपको क्लियरिटी आ जाएगी, ओके, है ना। तो टेम्पररी एक्सेस टोकन क्रिएट ओ अपना परमानेंट एक्सेस टोकन क्रिएट करने के बाद आप उसको सेव कर लेना और जब भी कनेक्शन करो उसको यहाँ पे लाके पेस्ट कर देना, ओके, सिंपल। देन आ जाता हूँ नीचे नंबर आईडी और बिजनेस अकाउंट आईडी, तो ये हमें यहीं पे मिल जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर आईडी मिल जाएगा आपका, है ना। आ, देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना और अकाउंट आईडी ये रहा, यहाँ पे क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना। दोनों को लाके उनकी जगहों पे पेस्ट करना और क्लिक कर देना सेव पे, तो आपका जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। ओके, सो मैं एक बार कनेक्शन बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके अपने पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा। जैसा कि आप देख रहे हैं क्लाउड API कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टेम्पलेट नेम की। सो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो मेरी सारी टेम्पलेट्स के नाम आने लगते हैं। ये सिंपली मुझसे पूछ रहा है कि सर कौन सी टेम्पलेट जो है आप इस ऑटोमेशन के अंदर यूज़ करने वाले हैं। सो, उस टेम्पलेट का नाम है नो ड्यूज़, ओके, ये मैंने नाम दिया उस टेम्पलेट को। ओके, सो मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ और चल के आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ अपनी टेम्पलेट से।
तो ये है मेरा WhatsApp मैनेजर। ये कहाँ से ओपन होगा? जब क्लाउड एपीआई का सेटअप करोगे तो आपके सामने ये पेज आएगा। इसके नीचे आओगे आप तो सेकंड स्टेप के अंदर आपको हेयर का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका WhatsApp मैनेजर ओपन हो जाएगा, है ना। देन यहाँ पे जो आप ऑप्शंस देख रहे हैं ये सारी मेरी टेम्पलेट्स के नाम हैं जो मैंने खुद क्रिएट करी हैं। आप भी आपकी खुद की टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट मैसेज टेम्पलेट पे क्लिक करना होगा और अगर और डिटेल्स में जानना है तो WhatsApp Cloud API वाला वीडियो देख लेना, उसके अंदर मैंने थोड़ी बहुत डिटेल्स बताई हैं टेम्पलेट की कि कैसे क्रिएट करना है और क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं। ओके, सो देख लीजिएगा, आपको और ज़्यादा क्लियरिटी आ जाएगी। सो आज की जो टेम्पलेट है वो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, जिसका नाम है नो ड्यूज़। ओके, है ना। सो नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे एन एन एन, ये रहा एन, ओके, ये रही नो ड्यूज़ वाली मेरी टेम्पलेट। ओपन करके दिखा देता हूँ। टेम्पलेट एक्चुअल में एक तरह का मैसेज है जो आपने पहले से टाइप करके रखा है और जब भी आपको ज़रूरत पड़ रही है आप उसको सिलेक्ट करके सेंड कर रहे हैं। ओके, सो कुछ इस तरह का मैसेज सेंड होने वाला है टेम्पलेट के थ्रू किसको, हमारे स्टूडेंट को, है ना। हाई के बाद आप देख रहे हैं कर्ली ब्रैकेट्स में वन लिखा है, तो ये क्या है, ये वेरिएबल है, ये चेंज होगा हर मैसेज में क्योंकि यहाँ पे हाई के बाद स्टूडेंट का नाम आएगा और ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट का नाम हर बार अलग होगा, सभी स्टूडेंट का नाम सेम नहीं होगा। तो जो भी स्टूडेंट ने अपनी फ़ीस पेड कर दी होगी उसका जो भी नाम होगा वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा, है ना। दैट्स वाई मैंने इसको वेरिएबल बनाया है, है ना। Congratulations, you have cleared all dues of school, please collect your admit card from the office during working hours और all the best for your exam from from यहाँ पे स्कूल का नाम या फिर जो भी आपकी कंपनी है उसका नाम और आगे टीम। ओके, है ना। सो इस तरह का ये मैसेज जाने वाला है। आपके अकॉर्डिंग जो भी वर्ड्स आपके और ज़्यादा वर्ड्स जैसे चेंज होने वाले हैं आपके मैसेज में तो आप उन्हें वेरिएबल बना दिएगा, जैसे कि मैंने ये बनाया करली ब्रैकेट्स में वन टू थ्री जितने भी बनाए वो संख्या के वाइज उनको डालते जाइएगा। ओके, है ना। सो समझ गए होंगे आप, मैंने चूज़ कर ही लिए यहाँ पे नो ड्यूज़ वाली टेम्पलेट। ओके, लैंग्वेज कोड को वैसा ही रहने दूंगा, टेम्पलेट आईडी वैसी की वैसी रहेगी। देन आ जाऊंगा नीचे, तो ये मुझसे मांग रहा है रेसिपिएंट मोबाइल नंबर। ये बोल रहा है कि सर जिस मोबाइल नंबर पे मैसेज सेंड करना है वो ऐड कीजिए। नीचे एक इंस्ट्रक्शंस भी दिया हुआ है कि कंट्री कोड होना ज़रूरी है विदाउट प्लस साइन। ओके, समझ गए। ओके, तो मैंने शायद पहले ही, शायद नहीं, मैंने सही में पहले ही देखिए कंट्री कोड ऐड कर दिया है विदाउट प्लस साइन। तो जब आप भी अपनी Google Sheets क्रिएट करें तो कंट्री कोड ज़रूर ऐड करें विदाउट प्लस साइन, है ना। नंबर में जब नंबर ऐड करें तो आप। ओके, सो यहाँ पे मुझे फ़ोन नंबर ऐड करना है। मुझे पता है Google Sheets से मिलेगा फ़ोन नंबर, है ना। ये रहा फ़ोन नंबर। ओके, जो हमें Pabbly Connect को मिला है Google Sheets के द्वारा डेटा, उसके अंदर ये रहा फ़ोन नंबर। तो ये फ़ोन नंबर ऐड करना होगा इस ब्लैंक फील्ड में। ऐसा करने के लिए टेक्निक का यूज़ करना होगा एक, जिसका नाम है आ, हमारी मैपिंग। ओके, मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे? ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे, नीचे ऑप्शन आएगा आपकी प्रीवियस स्टेप्स का, सबसे ऊपर होगी आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन और आपको पता है Google Sheets से ही डेटा मिलेगा हमें, फ़ोन नंबर। ओके, सो जैसे ही क्लिक करोगे सारा डेटा ओपन हो जाएगा। ये रहा फ़ोन नंबर, क्लिक करना है और उसको ऐड कर देना है। सिंपल, कितनी ईजी और सिंपल है मैप करना, है ना। यही प्रोसेस को मैपिंग कहते हैं। लेकिन जितना ईजी है उतना ही इंपॉर्टेंट भी, क्योंकि डेटा मैप करोगे तो ही आपका ऑटोमेशन परफेक्टली रन करेगा। जैसे अभी मैंने यहाँ पे फ़ोन नंबर मैप किया है, तो नेक्स्ट टाइम जब मैं किसी दूसरे स्टूडेंट का डेटा अपनी Google Sheets में ऐड करूँगा और उसका यहाँ पे कोई दूसरा नंबर ऐड करूँगा तो वो जो, जो भी नंबर होगा ऑटोमेटिकली वो नंबर यहाँ पे ऐड हो जाएगा, क्योंकि हमने ये नंबर अभी मैप किया है। ओके, दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है, और अगर मैप नहीं करोगे तो ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली नहीं होगी। तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ वहाँ वहाँ आपको भी करना है। ओके, है ना, यहाँ तो करना ही है। और आ जाता हूँ बॉडी फील्ड वन पे और टू पे। ओके, सो ये दोनों क्या है, ये दोनों हमारी टेम्पलेट के अकॉर्डिंग है, ये वन और ये टू, है ना। यहाँ पे मैंने दो ही वेरिएबल बनाए, दैट्स वाई यहाँ पे दो ही फील्ड आई। अगर मैं वहाँ पे दस वेरिएबल बनाता तो यहाँ पे दस ब्लैंक फील्ड आ जाती। तो टेम्पलेट के अकॉर्डिंग इनमें डेटा मैप करना है मुझे, है ना। यहाँ पे हाई के बाद नाम आएगा स्टूडेंट का, तो यहाँ पे नाम मैप कर दूंगा मैं, Google Sheets से मिलेगा। ये रहा रॉबिन सिंह, क्लिक करके मैप कर दिया। बॉडी फील्ड टू के अंदर क्या आना है, यहाँ पे आना है हमारे स्कूल का नाम या फिर जो भी आपकी कंपनी का नाम है वो लिख दीजिए। ओके, है ना। तो यहाँ पे मैं इसको मैनुअली लिख सकता हूँ क्योंकि हर मैसेज में ये जो कंपनी का नाम है ये सेम रहने वाला है ना, क्योंकि कंपनी तो चेंज होती नहीं है। दैट्स वाई मैं इसको मैनुअली लिख सकता हूँ, है ना। जो भी पार्ट्स आपका चेंज होने वाले हैं आप उन्हें मैप कीजिए, और जो सेम रहने वाले हैं हर प्रोसेस में उन्हें आप मैनुअली लिख सकते हैं। Okay, Magnet Brains. Okay, so click करता हूँ सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा, इस WhatsApp नंबर पे रॉबिन सिंह को मेरी तरफ से एक मैसेज जो है सेंड हो जाएगा, है ना। सो रॉबिन सिंह का जो WhatsApp वेब है वो मैंने अपने पास ओपन करके रखा है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि जैसे ही मैं यहाँ सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा तो एक टेस्ट मैसेज जो है सेंड हो जाएगा, एक कंफर्मेशन के रूप में कि आपका ऑटोमेशन सेट हो गया है। चलिए क्लिक करता हूँ save and send test request पर और जाके चेक करूँगा WhatsApp पे कि मैसेज आता है कि नहीं। तुरंत मैसेज आया जैसा कि आप देख रहे हैं। एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको ताकि मैसेज आ जाए। ओके, सो रिफ्रेश करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं मैसेज आ गया है। ओपन करके देखता हूँ। हाय रॉबिन सिंह, जैसा कि नाम था स्टूडेंट का, congratulations you have cleared all dues of school, please collect your admit card from the office during working hours. Okay, all the best for your exam from Magnet Brains team. Okay, एकदम परफेक्ट मैसेज आ गया है जैसा भी मैसेज मैं चाह रहा था, है ना, ऑटोमेटिकली। और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि मेरा ऑटोमेशन सेट हो गया है। जस्ट अब मुझे सेव पे क्लिक करना है।
और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी, अब ये ऑटोमेटिकली होती ही रहेगी, होती ही रहेगी जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। क्या होगा ऑटोमेटिकली, जब भी आप जाओगे अपनी इस Google Sheets में, या मैं जाऊंगा और यहाँ पे मैं स्टूडेंट का नाम, ईमेल, उसका फ़ोन नंबर, उसकी फ़ीस, और यहाँ पे सबसे मेन पार्ट, यहाँ पे जो स्टेटस है वो अगर मैं यहाँ पे पेड लिख दूंगा, है ना, ड्यू ना लिख के पेड लिख दूंगा, तो ऑटोमेटिकली उस स्टूडेंट को उसके WhatsApp नंबर पे मेरी तरफ से एक इस तरह का मैसेज जो है सेंड हो जाएगा बिना मेरी इन्वॉल्वमेंट के। ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी, अब मुझे कुछ भी नहीं करना है। ओके, ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.